इस वीडियो की जानकारी इंटरनेट से ली गई है. इस दवा का उपयोग करने से पहले डॉक्टर की सलाह निश्चित रूप से आवश्यक है. इस वीडियो को देखने के बाद यदि आप किसी भी दवा का उपयोग करते हैं तो हम किसी भी दुश्प्रभाव के लिए जिम्म द्वारा बताए अनुसार पूरा करना चाहिए. इस दवा के सबसे आम दुश्प्रभावों में जी मचलना, पेट दर्द, सिर्दर्द, बजन बरना और स्थन दर्द शामिल है. यदि ये आपको परेशान करते हैं या गंबीर दिखाई देते हैं तो अपने डॉक्टर को बताएं. उन्हें कम करने या रोकने के तरीके हो सकते हैं. अपने चिकितसक से परामर्श करें यदि आप अकसर चक्र के बीच में स्पोर्टिंग या ब्राउन डिस्चार्ज का अनुभव करते हैं. यदि आप अपने अंगों में असपश्ट सूजन और दर्द, सांस की तक बता होना चाहिए क्योंकि इन में से कई इस दवा को कम प्रभावी बना सकती हैं या इसके काम करने के तरीके को बदल सकती हैं. यदि आप गर्भवती हैं या स्तनपान करा रही हैं तो दवा के उप्योग से बचें. युकसा टेबलेट के लाब, पॉलिसिस्टिक डिमग्रंथी सिंड्रोम PCOS का उपचार. पॉलिसिस्टिक डिमग्रंथी सिंड्रोम PCOS वाली महिलाओं में अन्रोजिन नामक पुरुष हॉमोन का उच्चस्तर होता है, जो अन्यमित मासिक धर्म चक्रत पीरियद्स अत्यदिक प्रभावी धंग से इलाज करने में भी मदद करता है. इसे डॉक्टर के बताय अनुसार लें. अधिक्तम लाब प्राप्त करने के लिए किसी भी कुराग को न छोड़ें और अपने चिकित्सक के निर्देशों का ध्यान पूर्वक पालन करें. इस दवा को अपने डॉक्टर द्वारा बताई गई खुराक और अब धीमे लें. इसे पूरा निगल लें. इसे चबाएं, क्रश या तोड़े नहीं. युक्सा 35 टेबलेट भूजन के साथ या बिना भूजन कि ये इसे लिया जा सकता है. लेकिन बेहतर यह होगा कि इसे एक नियत समय पर वरियता के साथ लिया जाए. वीडियो को पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन् इसे लिए बाद.